हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya excellent YouTube channel पे। दोस्तों आज हमारा single phase induction motor से जो चैप्टर चल रहा है उसका यहाँ पर थ्री वीडियो होने वाला है, अर्थात मैंने दो वीडियो पहले भी कंप्लीट कर दिया है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आप देखने की इच्छा रखते हैं तो जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आज का क्वेश्चन शुरू करते हैं। इसमें आपको ITI सेकेंड ईयर स्टूडेंट के लिए बेस्ट क्वेश्चन कवर किया गया है, जो कि Electrician theory से है, सिंगल फेज मोटर से संबंधित, और हर एक क्वेश्चन को पूरा डिटेल्स में बताने की भी कोशिश की जाएगी। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा। जैसे कि यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इकतीस है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस उपकरण के लिए सबसे कम रेटिंग की मोटर की आवश्यकता होती है? घरेलू मिक्सर ग्राइंडर या बिजली की घड़ी या टेबल फैन या सिलाई मशीन। तो दोस्तों आप हमेशा ध्यान रखिएगा, बिजली की जो घड़ी होती है इसके लिए सबसे कम रेटिंग की मोटर की आवश्यकता होती है। और बिजली की घड़ी में यदि पूछ दिया जाए कि किस मोटर का प्रयोग किया जाता है तो इसमें शेडेड पोल, ठीक है, शेडेड पोल एकल फेज तुल्यकालिक मोटर का प्रयोग किया जाता है, जो कि यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी कि किस उपकरण में सबसे कम रेटिंग की मोटर की आवश्यकता होती है, तो बिजली की घड़ी में होती है। तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्लियर हो गया दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, एक परिक्रमण प्रति मिनट की निम्न गति वाली कौन सी एकल कला मोटर उपलब्ध है? जैसे कि छदित ध्रुव दिया गया है, प्रतिष्टंभ दिया गया है, हिस्टेरिसिस दिया गया है और सर्वत्रिक अर्थात यूनिवर्सल दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर, अर्थात शेडेड पोल। मतलब कि जो शेडेड पोल, इसको हिंदी में हम बोलते हैं छदित ध्रुव, और छदित ध्रुव एकल कला जो मोटर होती है उसकी गति जो होती है सबसे कम, और सबसे तेज की बात की जाए तो इन्वर्सल मोटर की गति होती है। तो सबसे कम में हम मारेंगे ऑप्शन नंबर ए को, शेडेड पोल को। यहाँ पर जैसे क्वेश्चन पूछ रहा है वैसे ही मैं आपको आंसर दे रहा हूँ इसका, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्लियर हो गया दोस्तों। आइए क्वेश्चन नंबर बत्तीस पे, तैंतीस पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन, अपकेंद्रित स्विच का उपयोग सामान्यतः किया जाता है। जो अपकेंद्रित स्विच होता है, ठीक है, जिसको हम सेंट्रीफ्यूगल स्विच बोलते हैं, उसका प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? इन्वर्सल मोटर में या प्रतिकर्षण मोटर में या capacitor start capacitor run motor में या शेडेड पोल मोटर में। तो दोस्तों आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि इसका जो प्रयोग होता है अपकेंद्रित स्विच का, हमेशा कैपेसिटर के स्टार्ट और कैपेसिटर रन मोटर में किया जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर सी दिया गया हमारा कैपेसिटर स्टार्ट और कैपेसिटर रन मोटर, जो कि ऑप्शन नंबर सी हम इसमें करेक्ट मारेंगे। क्लियर होगा दोस्तों। यदि आपको किसी भी स्टूडेंट को किसी भी क्वेश्चन में यदि आपको कोई भी दिक्कत होता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस पे कह रहा है क्वेश्चन, रिलेक्टेंस मोटर में बल आघूर्ण अर्थात टार्क किसकी मदद से उत्पन्न होता है? कॉपर हानिया की या हिस्टेरिसिस हानिया की या चुंबकीय क्षेत्र की या चुंबकीय फ्लक्स की। तो दोस्तों आप हमेशा ध्यान रखिएगा, जो रिलेक्टेंस मोटर होता है उसमें जो बलाघूर्ण होता है अर्थात टार्क जिसको बोला जाता है वो चुंबकीय क्षेत्र की मदद से ही उत्पन्न होता है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर हम करेक्ट मारेंगे क्योंकि मदद से उत्पन्न होता है। क्वेश्चन में पूछा गया कि किस मदद से उत्पन्न होता है, तो यहाँ पर सी मतलब कि चुंबकीय क्षेत्र में, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतीस पे कह रहा है क्वेश्चन कि प्रतिकर्षण मोटर में ब्रशों को जोड़ा जाता है बाहरी सप्लाई से या स्टेटर वाइंडिंग से या एक दूसरे से जंपर तार की मदद से या सिर्फ चलते समय मोटर से। तो देखिए दोस्तों, जो यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है प्रतिकर्षण से, तो हम कहेंगे कि प्रतिकर्षण जो मोटर होता है उसमें ब्रशों को हमेशा जोड़ा जाता है एक दूसरे से जंपर तार की मदद से। और यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन में दिया गया सी ऑप्शन एक दूसरे से जंपर तार की मदद से, वो हमारा ऑप्शन नंबर सी दिया गया है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर हम बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, एक ऐसी मोटर जिसमें रोटर वाइंडिंग नहीं होती वो है, मतलब कोई ऐसी भी मोटर है जो कि जिसमें वाइंडिंग अर्थात जो रोटर वाइंडिंग होती है, ठीक है, जिसमें रोटर वाइंडिंग नहीं होती है, वो कौन सी मोटर होती है? जैसे कि यहाँ पर दिया गया रिपल्सर मोटर और हिंदी में बोलते हैं इसको प्रतिकर्षण मोटर, और बी ऑप्शन दिया गया रिलैक्टेंस मोटर और इसको हिंदी में बोलते हैं रिलैक्टेंसी मोटर, और सी ऑप्शन दिया गया हिस्टेरिसिस मोटर और डी ऑप्शन दिया गया स्टेपर मोटर। तो दोस्तों आप हमेशा ध्यान रखिएगा जो हिस्टेरिसिस मोटर होता है, ठीक है, उसमें रोटर वाइंडिंग नहीं होती है। अब क्यों नहीं होती है? क्योंकि हिस्टेरिसिस मोटर जो होता है लगभग तुल्यकालिक मोटर के समान होती है और हिस्टेरिसिस मोटर में डीसी सप्लाई की आवश्यकता नहीं पड़ती है, इसको भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पर हम बिल्कुल करेक्ट मारेंगे। क्लियर होगा दोस्तों, उम्मीद है किसी को कंफ्यूजन नहीं होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस पे। थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है लेकिन आप ध्यान से इसका आंसर देंगे तो दे पाएंगे। कह रहा है क्वेश्चन कि दिया गया चित्र एक को दर्शाता है, ये आपके सामने चित्र है, ठीक है। अब ये जो चित्र है किस चीज़ का चित्र है? तो देखिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, ये जो आपका जो चित्र है ये आपका प्रतिकर्षण मोटर का है, मतलब कि जिसको हम रिपल्सर मोटर बोलते हैं, ये उसी का चित्र है, इसको ख्याल कीजिएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। आ, तो यहाँ पर ऑप्शन में हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए प्रतिकर्षण मोटर, ऊपर ही दिया गया, जैसे कि आप देख सकते हैं ऊपर ही हमारा दिया गया, तो ए ऑप्शन यहाँ पर हम करेक्ट मारेंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन है यहाँ पर कि दिया हुआ चित्र किसका अभिलक्षणिक वक्र है, यहाँ पर जो ऑप्शन में दिया गया है, तो ये देखिए जो आपका यहाँ पर दिया गया सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ और इतना जो हाई टार्क होता है ये एक ही मोटर का होता है, वो है आपका यूनिवर्सल मोटर, ठीक है। और यूनिवर्सल मोटर कौन सा दिया गया तो ऑप्शन नंबर ए दिया गया, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हम यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। इतना जो यहाँ पर टार्क जो अधिक होता है वो आपका यहाँ पर यूनिवर्सल ही मोटर का हो सकता है, इसको भी इस तरह भी ख्याल रख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर उनतालीस है कि रेफ्रिजरेटर में यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग किया जाता है, रीजन क्या है? क्योंकि मतलब कि यहाँ पर रीजन के अनुसार यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो रेफ्रिजरेटर होता है उसमें यूनिवर्सल मोटर का ही प्रयोग क्यों किया जाता है, ऐसा क्यों होता है? तो देखिए दोस्तों, रेफ्रिजरेटर जो होता है उसमें यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग जो होता है इसलिए होता है क्योंकि उच्च स्टार्टिंग बलागुण प्रदान करता है आपका यूनिवर्सल मोटर, और इसकी जो रेफ्रिजरेटर होते हैं उसमें यूनिवर्सल मोटर का इसी कारण इसका प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाता है कि उच्च स्टार्टिंग बलागुण प्रदान करता है ये हमारा यूनिवर्सल मोटर, इसलिए रेफ्रिजरेटर में इसका प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमें बिल्कुल करेक्ट मारेंगे यहाँ पर। क्लियर होगा दोस्तों। आइए क्वेश्चन नंबर चालीस पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन, ध्यान से पढ़िए कि निम्नलिखित में से कौन सा मोटर अधिकतम स्टार्टिंग टार्क देता है। मैंने आपको अभी बताया कौन सा मोटर मैंने बताया था, तो वहाँ पर मैंने आ, सबसे अधिक टार्क की बात करा है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा कैपेसिटर स्टार्ट मोटर। मतलब कि कैपेसिटर स्टार्ट जो मोटर होता है उसका जो स्टार्टिंग टार्क होता है उच्च होता है। अब रीजन क्या है, क्यों उच्च होता है, तो इसका रीजन यही है, ये जो स्टार्टिंग के समय जो लीडिंग करंट देता है ये आपका उपयोग द्वारा ही यूनिवर्सल मोटर में माना गया है, और यूनिवर्सल मोटर भी का भी स्टार्टिंग जो टार्क होता है हाई होता है, इसलिए मैंने आपको ऊपर बताया था यूनिवर्सल मोटर का भी टार्क क्या होता है, हाई होता है। और ये जो आपका होता है कैपेसिटर स्टार्ट मोटर, इसका भी जो होता है टार्क होता है बहुत ही हाई होता है। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर, तो हम ए ऑप्शन यहाँ पर सही मारेंगे, ठीक है। मारने के लिए तो हम बी भी मार सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो कैपेसिटर स्टार्ट मोटर होता है ये यूनिवर्सल मोटर से इसका भी हाई होता है, ठीक है, यूनिवर्सल मोटर से भी ये हाई होता है कैपेसिटर स्टार्ट मोटर, इसलिए यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट मारेंगे। आइए क्वेश्चन नंबर इकतालीस पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि निम्न में से कौन एक अनुत्तेजित एकल कला तुल्यकालिक मोटर है, एसी श्रेणी मोटर या सार्वत्रिक मोटर मतलब यूनिवर्सल मोटर, और सी ऑप्शन दिया गया प्रतिष्टंभ मोटर, और डी ऑप्शन दिया गया प्रतिकर्षण मोटर। तो दोस्तों आप हमेशा ध्यान रखिएगा जो प्रतिकर्षण मोटर होता है, ठीक है, ये प्रतिकर्षण मोटर एक अनु उत्तेजित एकल कला सिंक्रोनस मोटर होता है, और इसका जो प्रयोग होता है संकेतन युक्त या मतलब इंडिकेटिंग के लिए ज़्यादातर प्रयोग किया जाता है, जैसे कि रिकॉर्डिंग हो गया यंत्रों में इसका कई प्रकार से प्रयोग किया जाता है, फोटोग्राफी में भी किया जाता है। और इसका जो होता है ये आपका एसी श्रेणी मोटर और डीसी श्रेणी मोटर के समान होता है ये आपका प्रतिकर्षण मोटर। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, जो यहाँ पर प्रतिष्टंभ मोटर दिया गया रिलेक्टेंस मोटर, ये सी ऑप्शन हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्लियर हो गया दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस पे। कह रहा है क्वेश्चन कि यूनिवर्सल मोटर के घूर्णन की दिशा निम्नलिखित द्वारा उल्टी जा सकती है, सप्लाई टर्मिनल को उल्टा करके या एसी को एसी के स्थान पर डीसी प्रयोग करके या ब्रश लीडों को आपस में बदलकर, या डी ऑप्शन देंगे इनमें से कोई नहीं।
तो दोस्तों आप हमेशा ध्यान रखिएगा, जो यूनिवर्सल मोटर की जो घूर्णन की दिशा है, इसी को बदलना हो तो ब्रशों को लीडो में आपस में बदल कर हम ऐसा कर सकते हैं। और यूनिवर्सल मोटर जो होता है, इसकी एक यहाँ पर एक सत्यता है, मतलब कि एक स्टेटमेंट है कि ये एसी और डीसी दोनों पर कार्य करता है और ये कार्य करता है समान गति से कार्य करता है। एसी और डीसी दोनों पर ये क्या करता है, समान गति से कार्य करता है। और इसका जो स्टार्टिंग टार्क होता है हाई होता है। और यदि इसका प्रयोग की बात किया जाए तो इसका प्रयोग होता है गाइडनर में, ड्रिल मशीन में, सिलाई मशीन में, मिक्सर मशीन में, या बहुत सारी जगहों पर इसका प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर कि ब्रश लीडो को आपस में बदलकर हम ऐसा कर सकते हैं। तो सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। क्लियर होगा दोस्तों। आइए क्वेश्चन नंबर तिरालीस पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि सिंगल फेज मोटर के मामले में निम्नलिखित में से किस कैपेसिटर का प्राथमिकता दी जाती है। सिंगल फेज मोटर की बात कर रहा है, उसमें कौन सी कैपेसिटर प्रयोग किया जाता है। तो देखिए दोस्तों, जो सिंगल फेज मोटर होती है आ, उसमें हम इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हमारा कौन सा दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी दिया गया है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर हम करेक्ट आंसर मारेंगे। और यदि पूछ दिया जाए कि जो इसकी क्षमता होती है, जो इलेक्ट्रो स्टिक जो कैपेसिटर होता है इसका क्षमता कितना होता है, तो हम कहेंगे 300। कितना होता है दोस्तों, 300। और इसमें कैपेसिटर की जो इकाई क्या होती है, इसको हम माइक्रोफैराड में मापते हैं, तो माइक्रो 300 माइक्रोफैराड इसकी होती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर होगा दोस्तों। आइए क्वेश्चन नंबर 44 पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि सीलिंग पंखा के लिए आमतौर पर प्रयुक्त सिंगल फेज मोटर किस्म की होती है। सीलिंग पंखा का आपने नाम सुना होगा, जो कि छत ज़्यादातर छत के लिए प्रयोग किया जाता है रूफ पर। तो यहाँ पर देखिए इस जो अस्थायी कैपेसिटर मोटर होता है उसका प्रयोग जो होता है अस्थायी कैपेसिटर मोटर में सेंट्रीफ्यूगल स्विच की आवश्यकता नहीं होती और इसलिए इसका जो प्रयोग किया जाता है सीलिंग फैन में किया जाता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं अस्थायी कैपेसिटर किस्म की। तो डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट मारेंगे कि सीलिंग पंखा के लिए जो आमतौर पर सिंगल फेज मोटर किस्म की होती है वो आपका अस्थायी कैपेसिटर किस्म की होती है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस मोटर की गति शून्य भार पर उच्चतम होगी? शंट मोटर या संयुक्त संचाई संयुक्त मोटर, या सी ऑप्शन देंगे सरणी मोटर, डी ऑप्शन देंगे विभेदी संयुक्त मोटर। तो दोस्तों देखिए, आप हमेशा ख्याल रखिएगा सीरीज मोटर की जो स्टार्टिंग टार्क होती है मैक्सिमम होता है, मतलब कि T proportional to I square होता है, जिसको हम लिख सकते हैं इस तरह, टी, ये रहा है आपका T proportional to I A square, ठीक है। और इसका मतलब ये होगा कि इसका जो स्टार्टिंग टार्क होगा ये धारा के वर्ग के समानुपाती होगा, अथवा नो लोड कनेक्शन में स्पीड जो होगी इसकी अधिक होगी, मतलब कि इस पर जब अ, कोई लोड नहीं होगा तो इसकी जो स्पीड होगी बहुत ही हाई होगी, और शंट मोटर की स्पीड जो होती है कांस्टेंट होती है, मतलब कि नौ के बराबर। अर्थात यहाँ पर हमारा सही होता है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही क्वेश्चन कवर किया गया। तो यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी प्रकार का डाउट होता है तो कमेंट में पूछ लीजिए पूछ लीजिएगा। और इस तरह की वीडियो डेली पाने के लिए नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबाकर बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिएगा।